ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज सुबह जब मैं Facebook पर बैठा था तो अचानक से एक आर्टिकल मेरे सामने आया। The print का ये आर्टिकल है, आज ही 26 फरवरी 2023 को पब्लिश किया हुआ आर्टिकल है, जिसका टाइटल है Haryanvi songs are moving from vulgarity to veil, ghoonghat is sexualised, male gaze the muse. Haryanvi जो गाने हैं वे अभी अश्लीलता से घूंघट की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। यानी हरियाणा की जो म्यूजिक इंडस्ट्री है वो पहले अश्लील थी और अभी घूंघट की तरफ आगे बढ़ रही है। घूंघट को सेक्सुअलाइज किया जा रहा है। अब मैंने जब ये पढ़ा घूंघट को सेक्सुअलाइज किया जा रहा है तो मुझे लगा कि भाई शायद जो महिला कलाकार है, फीमेल कैरेक्टर्स है इन गानों में, उन्हें बहुत ही अश्लील वल्गर ऐसे कपड़े पहनाए गए होंगे और उसके ऊपर घूंघट डाल दिया होगा मजाक उड़ाने के लिए, ऐसा कुछ शायद होगा। ऐसे मैंने अपने मन में कल्पना की। फिर मैंने आगे पढ़ा कि भाई किन गानों के बारे में चर्चा हो रही है, तो दो गानों के बारे में मुझे पता चला जिनका मुख्यतः इसमें उल्लेख किया गया है। एक तो 52 Gaj ka Daman और दूसरा Chatak Matak. दोनों ही गानों को Renuka Pawar गायिका ने गाया है। तो मैंने यूट्यूब पर जाकर इन्हें सर्च किया। अब देखिए, इस विषय पर हम आगे चर्चा करें उससे पहले ही एक बात मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ। मैं ये video बना रहा हूँ, इसका अर्थ मैं कोई इन गानों को सपोर्ट करता हूँ या इन गानों को सपोर्ट करने के लिए मैंने ये video बनाया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आ, उल्टा इन गानों के जो क्रिएटर्स है उन्हें जिस प्रकार से इस आर्टिकल में टारगेट किया गया है या उन्हें टॉक्सिक पेट्रियार्कल माइंडसेट वाला, महिला विरोधी, नारी विरोधी, महिलाओं को दबा कर रखने की मानसिकता वाला, रिग्रेसिव, ऑर्थोडॉक्स वगैरह ऐसे जो सर्टिफिकेट इन गानों के क्रिएटर्स को इस आर्टिकल में दिए गए हैं, उसको लेकर भी हम आगे चर्चा करेंगे। और मैं कुछ अपनी तरफ से भी बताना चाहूँगा कि कई बार जो सामान्य परिवारों से आने वाले जो क्रिएटर्स होते हैं या जिनका एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में ऐसा कोई कनेक्शन नहीं होता, और यहाँ पर सामान्य परिवार मतलब मैं कोई अमीर गरीब की बात नहीं कर रहा, ऐसे परिवार से आने वाले क्रिएटर्स जो परिवार अपने रूट्स के साथ में कहीं ना कहीं पर जुड़े हुए होते हैं, पारंपरिक परिवार, ट्रेडिशनल फैमिलीज से जो अपनी परंपराओं से, कल्चर से जुड़े हुए होते हैं, यहाँ से आने वाले जो क्रिएटर्स होते हैं उन्हें किस प्रकार से टारगेट किया जाता है और उससे हम कैसे बच सकते हैं। कभी कभार हम कोई एक ऐसा शब्द या ऐसी लाइन उपयोग कर देते हैं या ऐसा कोई सीन दिखा देते हैं जिसको लेकर फिर Liberals को टारगेट करने का मौका मिल जाता है। ये तो हम सभी जानते हैं कि भाई पारंपरिक वेशभूषा, पारंपरिक जो हमारी खाद्य संस्कृति है, हमारे देश के कल्चर से जुड़ा हुआ चाहे कुछ भी हो, वो Liberals की आंखों में चुभता है। उसको अगर कोई भी कहीं पर भी, चाहे किसी फिल्म में हो, कहीं सीरीज में हो, कहीं पर गानों में हो, उसको अगर कोई प्राउडली दिखाता है गांव के कल्चर को, तो वो Liberals की आंखों में चुभता है और वो उसका इसी प्रकार से विरोध करते हैं। ये तो हम सभी जानते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा, ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पर इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि ये जो आर्टिकल मैंने पढ़ा ना, मुझे लगा कि इससे बहुत सारी बातें आपको पता चलेंगी कि ये एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री कैसे काम करती है, कला और साहित्य का क्षेत्र कैसे काम करता है। मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई इस पर कला और साहित्य के क्षेत्र पर जो लेफ्टिस्ट है, Liberals है, WOKES है, उनका पूर्ण रूप से वर्चस्व है, कब्जा है, और वे किसी भी दूसरी विचारधारा के व्यक्ति को यहाँ पर सर्वाइव नहीं करने देते, यहाँ पर आगे नहीं बढ़ने देते। और अगर कहीं गलती से वो सफल हो जाता है तो उसका कैरेक्टर असैसिनेशन करने का प्रयास करते हैं, या उसको अलग अलग प्रकार के regressive, orthodox, toxic patriarchal mindset वाला, नारी विरोधी, महिलाओं को दबा कर रखने वाली मानसिकता का वगैरह वगैरह ऐसे सर्टिफिकेट देते हैं। तो ये सब कैसे होता है और कैसे ये माइंडसेट होता है Liberals का, इसके बारे में इस आर्टिकल से पता चलेगा। इस कारण से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और बाकी ये जो दोनों सॉन्ग्स भी है ना, 52 Gaj ka Daman, उस पर व्यूज़ कितने हैं पता है आपको? मतलब आप में से बहुत सारे मित्रों को पता होंगे। मैंने तो आज पहली बार इन दोनों गानों दोनों गानों का नाम सुना। आज सुबह जब मैंने आर्टिकल पढ़ा ना तो पहली बार मुझे इनके बारे में पता चला। इनमें से 52 Gaj ka Daman गाने को 150 करोड़ व्यूज़ है, 150 करोड़। और दूसरा जो Chatak Matak जो सॉन्ग है उस पर 95 करोड़ से ज़्यादा के व्यूज़ है, 95 करोड़। मुझे लगा कि हाँ भाई ये कोई बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध ऐसे गाने हैं और इस प्रकार से आर्टिकल लिखा है तो इस पर चर्चा होनी चाहिए, इस कारण से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो हम कहाँ थे कि मैं यूट्यूब पर इन गानों को फिर सर्च करने के लिए गया, 52 Gaj ka Daaman सर्च किया, उसके बाद मैं Chatak Matak सर्च किया, तो पता चला कि गानों में जो गांव का बहुत ही आह्लादित, प्रफुल्लित करने वाला जो वातावरण है, बहुत ही प्रसन्न करने वाला ऐसा जो वातावरण है वो दिखाया है। गांव के लोग बड़ी ही हंसी खुशी रह रहे हैं, एक दूसरे के साथ में मजाक मस्ती कर रहे हैं, और जो गांव की महिलाएं हैं वे अपने इस जीवन को, अपने इस पारंपरिक वेशभूषा को वो सेलिब्रेट कर रही है। कहीं पर 52 Gaj ka Daman, दामन मतलब घाघरा, तो अपने पारंपरिक वेशभूषा को या बिंदी लगाने को, इन बातों को वो सेलिब्रेट कर रही है। गांव की महिलाएं नृत्य कर रही है, गा रही है, एक बहुत ही हंसता खेलता हुआ गांव का वातावरण जैसा कि होता है वो इन गानों में दिखाया है। अब आप समझ ही गए होंगे, जो हमारे चैनल से जुड़े हुए मित्र हैं वो जानते ही कि मैं हमेशा कहता हूँ कि गाँव को हमारे Liberals WOKES कैसे प्रेजेंट करते हैं कि भाई गाँव के जो मर्द होते हैं, पुरुष होते हैं, वो तो बस दरिंदे होते हैं, खूंखार मॉन्स्टर्स होते हैं, वो भेड़ियों की तरह बस नजर ताके हुए गाड़े हुए बैठे रहते हैं, हाथों में डंडे होते हैं, वो महिलाओं पर बस अत्याचार करते हैं, ऐसे मॉन्स्टर्स होते हैं। या तो वो वैवाहिक बलात्कारी होते हैं या नपुंसक होते हैं। इस प्रकार से उनको प्रेजेंट किया जाता है। एक टॉक्सिक पेट्रियार्कल वातावरण जहां पर कोई खुश नहीं है, सब बस ऐसे दरिंदे हो। आप कोई भी वोक और लिबरल माइंडसेट की फिल्म या कंटेंट उठाकर देख लीजिए, उसमें आपको यही देखने को मिलेगा। चाहे वो अनुष्का शर्मा की एन एच टेन जैसी कई वर्ष पहले आई हुई फिल्म हो, या फिर अभी अभी नेटफ्लिक्स का आप कंटेंट उठाकर देख लीजिए, थार जैसी एक फिल्म आई थी, आप देखिए, उसमें भी गांव का वातावरण कैसे, मतलब कितने सारे उदाहरण, बहुत सारे। आप तो हमारे चैनल पर तो मैं पचासों बार Review करते समय ये बातें आपको बताता रहता हूँ। तो यहाँ पर इन गानों में इस प्रकार से एक आह्लादित, प्रफुल्लित, आनंदित कर देने वाला खुशहाल ऐसा वातावरण गांव का दिखाया है। तो स्वाभाविक सी बात है, पीड़ा होना तो बिल्कुल स्वाभाविक था। और इन गानों के जो वीडियोज़ है उनके नीचे के कमेंट्स भी मैंने पढ़े, तो कई सारे ऐसे कमेंट्स पढ़ने को मिले, जैसे कि Renuka Pawar जी आपका धन्यवाद है कि आपने हरियाणा की म्यूज़िक इंडस्ट्री से अश्लीलता को दूर कर दिया। कुछ ऐसे भी कमेंट्स थे कि इन गानों से पता चलता है कि बिना अश्लीलता के भी हम सफल हो सकते हैं, व्यूज़ मिल सकते हैं बिना अश्लीलता के भी। इस प्रकार से लोगों ने इन गानों की प्रशंसा की है। पर अभी इनमें से कुछ ऐसी लाइन या कुछ एक ऐसा वाक्य उठाकर इसके जो क्रिएटर्स हैं इन गानों के, उन्हें इस आर्टिकल में टॉक्सिक पेट्रियार्कल माइंडसेट वाला, नारी विरोधी, महिलाओं को दबाकर कुचल कर रखने की मानसिकता वाला, ऐसे ऐसे इन गानों में इन, इन, इन गानों के क्रिएटर्स को सर्टिफिकेट दिए हैं। Singers, dancers swaying in ghoonghat are charting the next path for Haryana's music industry, clocking more than a billion views on YouTube. सौ करोड़ से भी ज़्यादा व्यूज़ है और हरियाणा हरियाणा की म्यूजिक इंडस्ट्री को एक नई दिशा ये गाने दे रहे हैं। This three songs by Dolly Sharma, Sapna Choudhary and Renuka Panwar, Pranjal Dahiya sum up what is going on in Haryana's pop culture today. A sexualization of deep patriarchy that demands women to be demure and appeal to the male gaze. जो एक गहरी पुरुष प्रधान सोच है उसको सेक्सुअलाइज किया जा रहा है और आ, महिलाओं से ऐसी मांग की जा रही है कि वे बहुत ही शर्मीले ऐसे स्वभाव की बनी रहे, डिम्योर, शर्मीले, शांतिपूर्ण ऐसे स्वभाव की वो बनी रहे, और ताकि जो पुरुषों का दृष्टिकोण है आ, उसको अपील कर सके, उस, उसको उनकी दृष्टि से सही लग सके। इस प्रकार से महिलाएं बनकर रहे, शांतिपूर्ण और शर्मीली बनकर रहे। ये उन्होंने इस प्रक, ये उनको समझ में आया उन वो गाने देखकर। The songs are played at weddings, birthday parties, college farewells, restaurants. It's, it's a disturbing new trend in Haryana. ये हरियाणा में एक बहुत ही नया डिस्टर्बिंग ट्रेंड चल पड़ा है। अब देखिए, अभी तक आपको पता चली गया हो कि उनका जो मुख्य प्रॉब्लम है वो महिलाओं को, फीमेल कैरेक्टर्स को, महिला कलाकारों को सेक्सुअलाइज करने को लेकर नहीं है। तो जो पारंपरिक वेशभूषा है उसको लेकर उनका उनकी मुख्य समस्या है, मुख्य प्रॉब्लम उनका वो है। क्योंकि अगर सेक्सुअलाइज करने को लेकर ही प्रॉब्लम होता तो भाई बॉलीवुड के गानों को अगर हम ले, उसकी तो कितनी लंबी लिस्ट बन सकती है, सैकड़ों सैकड़ों गाने बताए जा सकते हैं। और उनके लिरिक्स, भाई मैं क्या क्या बताऊं, कैसे कैसे लिरिक्स उनके महिलाओं के अंगों को कैसे कैसे ऑब्जेक्टिफाई करने वाले, कैसे कैसे शब्दों का उपयोग किया जाता है। अब मैं क्या किसका किसका नाम ले हम। और इवन अभी अब एक जो बेशर्म रंग सॉन्ग, उसमें तो भाई सारी सीमाएं ही पार कर दी ऑब्जेक्टिफाई करने की, पर वो तो उनको बहुत सोबर और बहुत क्या क्लासी लगता है। <laughs> वो गाने Liberals को बहुत क्लासी लगते हैं वो सब, क्योंकि वहाँ पर शायद वेस्टर्न कपड़े पहनकर वो सब किया गया है तो वो शायद क्लासी लगता होगा उन्हें।
पर यहाँ पर पारंपरिक वेशभूषा में अगर कोई एक्ट्रेस ये कह दे कि भाई मैं तो बावन गज का घाघरा पहनकर मटक के चलूँगी, तो उन, उन, उनको पीड़ा हो जाती है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा, मैंने पहले ही कहा ना, मैं कोई सपोर्ट करने के लिए ऐसी ही बात नहीं है, पर एक मानसिकता मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई बावन गज का घाघरा पहनकर गांव में मटक कर चलना कोई <laughs> कोई अच्छी बात है। अपने आप को किसी ऑब्जेक्ट की तरह प्रेजेंट करना, वो आप वेस्टर्न कपड़ों में करिए या पारंपरिक वेशभूषा में करिए, भाई अपने आप को किसी ऑब्जेक्ट की तरह प्रेजेंट करना ही क्यों है? ये तो मैं कई बार हमारे वीडियोस में कहता रहता हूँ। तो ये कोई मटक के चलना गाँव में कोई बहुत बढ़िया बात है, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। उल्टा शरीर में तो हम कितनी आसक्ति शरीर में रखना है तो गलत ही है। शरीर की जो सुंदरता है आप उसको कितना भी सज धज लीजिए, कितना भी अपने आप को बहुत मटक मटक के आप चलिए, कितने दिन ये, इससे अगर आप सुख चाहते हैं तो ये सुख ज़्यादा दिन नहीं टिकने वाला। वो एक अलग विषय है, वो एक ज्ञान का विषय अलग है, पर मैं मानसिकता आपको बता रहा हूँ कि गांव के वातावरण को अगर खुशहाल, प्रसन्नचित्त, आह्लादित ऐसा गांव का वातावरण दिखा दिया जाए, या पारंपरिक वेशभूषा में कोई स्त्री खुश है ये दिखा दिया जाए, तो प्रॉब्लम हो जाती है। ये ये सबसे बड़ी समस्या है। सेक्सुअलाइज करने को लेकर समस्या, ऑब्जेक्टिफाई करने को लेकर Liberals की मुख्य समस्या नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा जो बॉलीवुड के ऐसे कुछ बहुत ही वल्गर ऐसे जो लिरिक्स कई कुछ गानों में यूज़ किए जाते हैं ना, उनको बस ऐसे हंसी का हंसी की बात बना दिया जाता है, थोड़ा सा मजाक बना दिया जाता है कि देखो कैसे लिरिक्स का उपयोग किया है। वहाँ पर ये ऐसे टॉक्सिक पेट्रियार्कल माइंडसेट और नारी विरोधी, महिलाओं को कुचल कर रखने की मानसिकता, ऐसे शब्द बॉलीवुड के उन सिंगर्स के बारे में, रैपर्स के बारे में वहाँ पर वो उपयोग नहीं किए जाते। वो, वो बस थोड़ा हंसी मजाक में वो हाँ, एक उनको एक उल्टा एक रास्ता खुला कर दिया जाता है थोड़ा सा मजाक बनाकर। पर दूसरी तरफ ऐसे क्रिएटर्स को पूरा उनका कैरेक्टर असैसिनेशन कर दिया जाता है, उनका चरित्र हनन कर दिया जाता है पूर्ण रूप से। आगे लिखा है, it can not be seen in isolation, there are other trends running parallelly. One is the celebration of masochism. Masochism मतलब अपने आप को दुखी करके आनंदित होना। अब ये पता नहीं उन्होंने किस गाने में लिखा, गाने का तो उल्लेख किया नहीं तो मुझे समझ में नहीं आया। And the second is glorification of gun culture. अब इससे पहले उन्होंने जो बातें कही थी पारंपरिक वेशभूषा को लेकर, उसमें और ज़्यादा वजन देने के लिए उन्होंने गन कल्चर वाले सॉन्ग्स को भी इसमें ऐड कर दिया है। अब गन, आप किसी भी बात को किसी दूसरी बात के साथ में लिंक कर देंगे अपनी बात को एक वजन देने के लिए, तो फिर तो कुछ भी कहा जा सकता है, किसी भी बात को किसी भी बात के साथ लिंक किया जा सकता है। अब ऐसा गन कल्चर को तो कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा, स्वाभाविक सी बात है। तो आप दो अलग अलग विषयों को पूर्ण रूप से उन्होंने यहाँ पर जोड़ा है। आगे लिखा है, both the trends buttress the trope of woman being conquered by men. ये जो इस प्रकार के ट्रेंड है, इनके द्वारा पुरुषों की महिलाओं पर विजय या पुरुषों के नीचे महिलाओं को दब कर रहना चाहिए, इस प्रकार की मानसिकता को ये बढ़ावा दे रहे हैं। And also the female coyly asking her husband's help to buy her makeup और begging him to leave his evil habits. अब यहाँ पर उन्होंने किस गाने की बात की पता नहीं, पर उन्होंने ये कहा है कि एक महिला अपने पति से शर्माते हुए मेकअप का सामान खरीदने की मांग कर रही है।
और अपनी बुरी आदतों को छोड़ने की वो उससे मांग कर रही है। अब ऐसा शायद किसी गाने में दिखाया होगा, तो अब महिला मेकअप के सामान को खरीदने की मांग कर रही, मतलब ये भी एक जहरीला पुरुषत्व है, शायद उनको ऐसा कहना होगा। <laughs> देखिए, पहली बात तो मतलब ये मेकअप वगैरह आप अगर देखेंगे, ज़्यादातर आप अभी भी अगर पुराने लोग आप देखेंगे ना, तो पहली बात तो ये मेकअप वगैरह शरीर को इतना सजाना सजाना, इन बातों में वो उतना भी शरीर में उतनी आसक्ति नहीं रखनी चाहिए। बाहर से बस अपने आप को सुंदर दिखाकर क्या फ़ायदा। यही एक मानसिकता आपको ज़्यादातर गाँव के लोगों की आज भी देखने को मिलेगी। हालांकि यही जो Liberals और WOKES है ना, वो बड़ी बड़ी बॉडी शेमिंग की बातें करते हैं और बड़ी बड़ी फेयरनेस क्रीम्स का विरोध करने का दिखावा करते हैं, पर दूसरी तरफ इन्हीं मेकअप वगैरह करने को, इन बातों को बहुत वो प्रोग्रेसिव या पेट्रियार्की के बंधनों को उन्होंने तोड़ दिया है। जब अगर हम सज धज रहे हैं अपने मन से, तो ये पेट्रियार्की के बंधनों को तोड़ने की तरफ उन्हें वो लगता है। तो ये बहुत ही डबल स्टैंडर्ड्स और दो मुँही बातें ये सारी लगती है। पर अगर कोई स्त्री है, उसको अगर शर्मीला दिखा दिया जाए <laughs> तो उससे भी उनको बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। या पति को बुरी आदतें छोड़ने के लिए अगर वो कह रही है तो ये भी उनको सहन नहीं होता, क्योंकि भाई उनके अनुसार तो पति को तो लात मार कर निकल जाना चाहिए या उसकी तो हत्या कर देनी चाहिए। आपको ऐसा भी कंटेंट मिल जाएगा जहाँ पर पति की हत्या को किसी न किसी प्रकार से जस्टिफाई किया जाता है, मिल जाएगा, ढेर सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा। आप मेरा वो क्रिमिनल जस्टिस के सीज़न टू का Review आप देखना, उसमें भी पति की हत्या को उन्होंने जस्टिफाई किया है, बड़ी ही वियर्ड वियर्ड सी बातें करके, बिना किसी सबूत के ही कोर्ट में उन्होंने इसको फिर जस्टिफाई भी कर दिया पत्नी के द्वारा पति की हत्या को। उसके बाद और भी आप इवन नेटफ्लिक्स की डार्लिंग्स में भी शायद यही था, मतलब बहुत सारा कंटेंट है। आप आपको और भी उदाहरण चाहिए तो आप मेरा क्रिमिनल जस्टिस के सीजन टू का Review देखना। तो Liberals के अनुसार तो भाई पति की हत्या कर दो, या उसको लात मारकर भाग जाओ, या शादी तोड़ दो, परिवार तोड़ दो, यही एक मार्ग रास्ता होता है। एक दूसरे के प्रति प्रेम या एडजस्ट करना थोड़ा, ये बातें उन्हें पता ही नहीं होती। चलिए, अब ये इतना लंबा आर्टिकल है, मतलब क्या-क्या मैं बताऊं आपको, पूरा तो नहीं पढ़ते हैं क्योंकि उन्हीं उन्हीं बातों को बार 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 उन्होंने रिपीट किया है, वही टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी और टॉक्सिक पेट्रियार्की वगैरह ऐसे शब्द बार बार उपयोग किए हैं। तो मैं जो मैंने शुरुआत में उल्लेख किया था कि ऐसे जो ट्रेडिशनल फैमिलीज से आने वाले जो क्रिएटर्स होते हैं, वे कई बार मतलब वो गांव के एक हंसते खेलते वातावरण को तो वो दिखाते हैं, पर कई बार ये सब दिखाते हुए या कोई कंटेंट बनाते समय वे कुछ ऐसे शब्द का उपयोग कर देते हैं या ऐसी कोई लाइन का उपयोग कर देते हैं या ऐसा कुछ एक सीन दृश्य वो दिखा देते हैं, जिस कारण से फिर Liberals को, WOKES को वो टारगेट करने का अवसर मिल जाता है। वे बस इसी ताक में बैठे रहते हैं कि किसी न किसी प्रकार से ऐसे कंटेंट को वो टारगेट कर पाए। अब इन दोनों गानों की अगर हम बात करें तो इसमें से जो बावन Gaj ka Daaman गाना है, उसमें जितने भी महिला पात्र हैं वो पानी भरने के लिए जा रहे हैं, सज धज कर जा रहे हैं, और मैं बावन गज का घाघरा पहनकर सज धज कर जाऊंगी नीर भरने, पानी भरने, ये कहा कह रही है वो।
और दूसरी तरफ जो पुरुष पात्र है, उनमें से एक महिला का जो पति जिसे दिखाया है उसको घर में ऐशो आराम से बैठे हुए दिखाया है। एक सीन में एक नौकर उसके पाँव भी दबा रहा है, एक सीन में उसके हाथ में डंडा भी दिखाया है। भले ही हंसी मजाक में ये बातें उन्होंने दिखाई हो, पर फिर भी उसके हाथ में डंडा दिखाया है और वो डंडा ऊपर उठा रहा है। तो इससे एक घर में एक पुरुष प्रधान, एक पुरुष का वर्चस्व, ये बातें वो इससे दिखती है। और बिल्कुल इसको लेकर तो कोई भी इसे गलत कहेगा ही, कोई भी इसको अगर देखेगा तो। पर इसी की जगह आप देखेंगे, ऐसा तो नहीं ना कि पुरुष बस घर में बैठकर पाँव ही दबवाते रहते हैं या आराम ही करते हैं। एक सामान्य परिवार अगर आप देखेंगे तो कोई किसान होता है तो किसान खेत में हल जोतता है या खेत में काम करने के लिए वो जा रहा है, कोई इलेक्ट्रिशियन होता है तो वो अपने काम पर जाता है, कोई प्लम्बर होता है तो वो अपने काम पर जा रहा है, कोई कंस्ट्रक्शन साइट पर काम कर रहा है तो, तो वो वहाँ पर काम कर रहा होता है, कोई सुतार होता है, कोई चर्मकार समाज से होता है, कोई अपने अपने अलग अलग फील्ड में सभी सभी काम कर रहे होते हैं। ऐसा नहीं कि पुरुष है तो घर में बैठकर वो बस पाँव दबवा रहा है और आराम कर रहा है, ऐसा नहीं होता ना। अब इसी गाने में अगर जो पुरुष है वो खेत में काम कर रहा हो ऐसा अगर दिखाया जाता और फिर वो अपनी पत्नी से अगर पूछता कि इतना सज धज कर पानी भरने के लिए जाने की क्या आवश्यकता है खेत में काम करते हुए, अगर वो कहता तो, तो वो एक अलग। पर यहाँ पर भले ही आपने पुरुष का वो रौब वगैरह जो भी दिखाना है तो ये तो उसको अलग तरीके से वो अगर दिखाते तो ज़्यादा बेटर होता, बिल्कुल स्वाभाविक सी बात है। और बिल्कुल हमें पारंपरिक जो वेशभूषा है हमारी उसको हमें गर्व के साथ में दिखाना चाहिए, पर ऐसा कोई भी अवसर हमें गलती से भी नहीं देना चाहिए कि कोई हमारी उस बात को टारगेट कर पाए, क्योंकि ऐसे ही एक तो जो भी अपने कल्चर को थोड़ा बहुत अपनी फिल्मों के माध्यम से दिखाते भी है या दिखाने का प्रयास भी करते हैं, उसमें भी अगर हम इस प्रकार की कोई बात दिखा दें जो गलत है बिल्कुल, तो वो तो बिल्कुल टारगेट करने का सामने वाले को अवसर मिलेगा तो वो करेगा ही टारगेट, भले ही उसकी बातों में हिपोक्रेसी क्यों ना हो, भले ही वो दूसरे हजारों sexualised किए जाने वाले गानों पर, ऑब्जेक्टिफाई किए जाने वाले कंटेंट पर वो चुप रहता हो और उस पर्टिकुलरली यहाँ पर पारंपरिक वेशभूषा के कारण वो टारगेट कर रही है, हमें समझ में आ रहा है, पर फिर भी हमें सामने वाले को ऐसा अवसर नहीं देना चाहिए। ये तो बात बिल्कुल सही है। और दूसरा, Liberals और WOKES के जो डबल स्टैंडर्ड्स है वो हिंदू संस्कृति को लेकर और अन्य रिलीजन को लेकर कैसे बदल जाते हैं ये देखिए। जब पारंपरिक वेशभूषा हमारे भारतीय सनातन संस्कृति से जुड़ी हुई होती है तब तो वो बिल्कुल उसको सहन नहीं कर पाते। कहीं पर एयरपोर्ट पर शंख का शंख की प्रतिकृति बनी हुई होती है तो भी उन उनकी आंखों में वो चुभने लग जाती है। हमारे कल्चर से जुड़ी हुई कोई भी बात कोई फिल्म में अगर प्राउडली दिखाता है तो उस फिल्म मेकर को तो ये टारगेट करते हैं। इवन एस एस राजामौली जी इतने बड़े फिल्म मेकर, उनको तक नहीं छोड़ता ये इकोसिस्टम, ये हमने देखा है ना। और इसी के अगेंस्ट इसी के अगेंस्ट आप ये video देखिए, मुल्क जैसी फिल्म जब रिलीज़ हुई थी तो उस समय उसके क्रिएटर्स के द्वारा कैसा video डाला गया था आप देखिए।
इसको ज़रूर बुर्का पहनने के लिए फोर्स किया होगा। क्या बुर्का पहनना मेरी अपनी चॉइस नहीं हो सकती?
अब देखिए, ये बात बिल्कुल अच्छी है कि Liberals सबकी चॉइस का सम्मान करते हैं, <laughs> पर यह सम्मान जब हिंदू संस्कृति की बात आती है, हिंदू संस्कृति के पारंपरिक वेशभूषा हो, पारंपरिक खाद्य संस्कृति हो, हमारा कल्चर हो या हिंदू संस्कृति से जुड़े हुए त्यौहार हो, पर्व हो, तब यह सम्मान कहाँ चला जाता है? तब तो उन्हें मंगलसूत्र या सिंदूर लगाना, बिंदी लगाना, हमारी पारंपरिक वेशभूषा, पाँव में जोड़े पहनना, ये ये सोलह श्रृंगार आदि, ये सब कुछ तो उन्हें पेट्रियार्की का प्रतीक लगता है, उसका तो ये खुलकर विरोध करते हैं। एक मॉडल की मैंने बात बताई थी कि उसने अपने विवाह में Ghoonghat पहना था, पारंपरिक वेशभूषा राजस्थान की उन्होंने वो पहना था। उसके फोटो जब उन्होंने डाले तो ये जो वोक और Liberals का इकोसिस्टम है, इन्होंने पूरा उन्हें लिंच करने का प्रयास किया सोशल मीडिया पर, कैसे कैसे टारगेट किया। तब उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से जवाब दिया था कि भाई दूसरे रिलीजन में भी बिल्कुल इसी प्रकार की परंपराएं होती है और ये हमारी ट्रेडिशनल पारंपरिक वेशभूषा है जो मैंने विवाह के समय पहनी थी। तो इस प्रकार से ये जो डबल स्टैंडर्ड्स है Liberals के, ये हमने कई जगह पर देखे हुए हैं। और जहां तक बात है Ghoonghat की, तो Ghoonghat हमारे सनातन वैदिक हिंदू संस्कृति का कभी भी अंग नहीं रहा है। आप हमारे जितने भी ग्रंथ है, शास्त्र है, उनमें आप देख लीजिए, कहीं पर भी कोई Ghoonghat का उल्लेख हो ऐसा कहीं पर भी नहीं मिलेगा। जब विदेशी आक्रांताओं के आक्रमण भारत पर बढ़े और उनके जो अत्याचार थे, बच्चियों को, महिलाओं को जो उठा कर लेकर के जाते थे हरम में, उन पर जो अमानवीय ऐसे अत्याचार होते थे, उस कारण से चाहे बाल विवाह हो या Ghoonghat हो, ये प्रथा उस समय बीच में कुछ समय के लिए शुरू भी हुई थी, पर अपने आप वो समाप्त भी हो गई। आज आप देखिए कहीं पर कोई हिंदू परिवार अपने बच्चियों को स्कूल में कहीं पर Ghoonghat पहनाकर भेजता है, कोई एक सिंगल हरियाणा में ही आप देख लीजिए, कहीं पर भी जो जिस हरियाणा को बॉलीवुड हमेशा से ही बहुत रिग्रेसिव पेट्रियार्कल सोच वाला जो स्टेरियोटाइप करता है ना, कहीं पर भी आप देख लीजिए, कहीं पर कोई माता पिता, हिंदू माता पिता अपनी बच्ची को क्या स्कूल में Ghoonghat पहनाकर भेजते हैं, स्कूल हो कॉलेज हो? नहीं आपको मिलेगा। हाँ, हमारी जो पारंपरिक वेशभूषा है या कहीं पर कोई कोई पूजा हो या घर में कोई त्यौहार हो, तो उस समय ट्रेडिशनल फैमिलीज या पूजा में बैठते समय सर पर कुछ कपड़ा लेना, वो तो पुरुष के लिए भी ले, लेने के लिए कहा जाता है। पर उन बातों को लेकर भी किस प्रकार से टारगेट किया जाता है, या बुजुर्गों के सामने जब उनके चरण स्पर्श करने हो तो किस प्रकार से विनम्रता के साथ में वो आ, सर पर Ghoonghat लेकर या कपड़ा लेकर वो चरण स्पर्श किए जाते हैं। ये ये हमारी पारंपरिक वेशभूषा का एक अंग है, पर उसको लगातार लगातार इस प्रकार से टारगेट किया जाता है और गलत तरीके से स्टेरियोटाइप किया जाता है। दूसरी तरफ आप अगर देखेंगे <clears throat> के ड्रामाज, कोरियन ड्रामाज आप देख लीजिए, आप बार बार जो जितने भी लीड कैरेक्टर्स हैं उनको बार बार बुजुर्गों के सामने झुककर पूरा कमर से पूरा झुक के झुक कर प्रणाम करते हुए दिखाया जाएगा। बार बार जितनी भी बार वो बुजुर्गों से, बड़ों से मिलते हैं, भले ही वो सामने वाला व्यक्ति गलत हो सही हो यह अलग बात है, पर वो बुजुर्गों से जब मिलते हैं तो वो झुककर प्रणाम अवश्य करते हुए दिखाएंगे।
पर भारत में आपको ऐसा बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा <clears throat> जहाँ पर शादी में आ, शादी में कोई रेगुलर बात नहीं, रोज़ रोज़ कोई बड़े बुजुर्गों के सामने झुकना नहीं, शादी जैसे एक समय भी अगर पति और पत्नी वर वधु उन्हें अगर झुककर बुजुर्गों को प्रणाम करते दिखाया जाता है तो उसको भी मजाक उड़ाएंगे। वो कमर में दर्द हो रहा है, हाय रे हाय ये पेट्रियार्की, हाय रे हाय ये हमारे ट्रेडिशंस कितने गंदे भद्दे ट्रेडिशंस हैं। इस प्रकार से उसका भी मजाक उड़ाएंगे हमारे देश के क्रिएटर्स। तो दोस्तों अंत में मैं बस यही कहूँगा कि जो भी क्रिएटर्स हैं, चाहे वो किसी भी प्रांत से हो, जो अपने कल्चर से, अपनी परंपराओं से जुड़े हुए हैं, उन्हें बहुत सावधानी रखने की आवश्यकता है, क्योंकि एक पूरा इकोसिस्टम है जो आपको समाप्त करना चाहता है। वो नहीं चाहता कि इस देश की कल्चर को, इस देश की परंपराओं को सेलिब्रेट किया जाए। उनसे ये बात सहन नहीं होती। बाकी आप दूसरा आप कुछ ऐसा अपने ट्रेडिशंस से अलग हटकर फिर आप वेस्टर्न बनकर कितना भी गंदे लिरिक्स लिखिए, कितने भी गंदे आप ऐसे अश्लीलता से महिला कैरेक्टर्स को, फीमेल कैरेक्टर्स को ऑब्जेक्टिफाई करिए, आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा। उल्टा वो आपको बहुत वो Liberals को बहुत क्लासी लगते हैं, सोबर लगते हैं ऐसी बातें बहुत। पर जब आप अपने ट्रेडिशंस को प्रेजेंट करते हैं तो यहाँ पर बहुत सावधानी रखने की आवश्यकता है, क्योंकि एक पूरा इकोसिस्टम है आपको टारगेट करने वाला, आपको सोशल मीडिया पर लिंच करने वाला, आपको समाप्त करने का प्रयास करने वाला। सावधानी रखने की बहुत आवश्यकता है कि कोई किसी सामने वाले को हमें किसी भी प्रकार से टारगेट करने का कोई मौका, कोई अवसर ना मिले। बाकी दोस्तों आपके इस पूरे विषय पर क्या विचार है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।